यह है Sony का portable voice recorder model number PCM-A10 यह जो device है यह मैंने काफी समय पहले खरीदा था तबी मुझे यह पड़ा तकरीबन 14999 का लेकिन अभी इसका प्राइजिंग है यह पहुंच गया है 21999 के आसपार्स यह portable recorder आप lectures के लिए use कर सकते हैं lectures recording के लिए या फिर अगर आप videos बनाते हैं तो video के लि तो यह जो portable recorder है यह इस प्रकार का दिखता है इसकी body plastic की बनी होई है काफी हत्तक हलका है इसका मैं unboxing नहीं करने वाला हूं वैसे box में आपको यह recorder मिलने वाला है साथ में यह pouch भी दिया हुआ है जिसमें आप यह recorder है इसे ले जा सकते हैं user manual है warranty booklet है और साथ में यह windscreen दिया हु इसे carry कर पाएंगे लेकिन इसकी interesting चीज़ यह है कि इसमें built-in microphone भी दिया हुआ है और इसमें built-in speaker भी है प्लस इसमें built-in storage space भी दिया हुआ है on करने के लिए यहां पे देखे यह button दिया हुआ है आपको इसे push करना है पीछे and hold करना है अब यह on हो गया है और record करने के लिए आपको यह button प्रेस करना है तो इसे use करना भी काफी आसान है और बहुत सरे options आपको इसमें मिल जाएंगे plus volume के जो levels है वो भी आप यहां पे control कर पाएंगे इसमें NFC का भी option दिया हुआ है NFC के जरिए भी आप आपका smartphone है या फिर जो अन्ने devices है उसके साथ में connect कर पाएंगे अब इसकी best चीज़ यह है कि यहां पे देखिए microSD card slot दिया हुआ है वैसे built-in storage space भी दिया हुआ है वो भी आप use कर सकते हैं यह high-res audio support के साथ में आता है और यहां पर पिछे की तरफ tripod option दिया हुआ है तो for example अगर आपके पास कोई camera है इस प्रकार का तो इसके उपर आप एक external voice recorder है इसे connect कर सकते हैं ताकि यह इस microphone के जरीए voice को record करें प्लस यहां पर देखिए microphone का option दिया हुआ है अगर आप चाहें तो lavalier microphone को यहां पर connect कर सकते हैं और यहां पर देखिए नीचे की तरफ audio jack का option दिया हुआ है यहां से आप जो audio है उसे monitoring कर पाएंगे तो यहां पर आ होगा कि अगर आपने इस प्रकार का setup कर लिया तो recording इस microphone के जरीए होने वाला है और directly camera में फीड होने वाला है तो आपको पोस्ट में जो audio है उसे sync करने की जरूती है लेकिन अगर आप individually मतलब की camera अलग से record कर रहा है audio और यह जो device है यह अलग से audio record कर रहा है तो वैसे situation में आ मैं आपको बहुत interesting चीज़ बताता हूँ इस system की यहाँ पर आप दिख सकते हैं कि जो microphones है यह इस प्रकार से place किया गया है इसे आप change कर सकते हैं अब देखे यह directional हो गया है इस प्रकार से तो सामने से exactly जो audio आने वाला है वो record करने वाला है अगर आपको इसे change करना है इस प्र प्रकार से यह देखिए directional हो गया है इस side का और आप इस प्रकार से भी कर सकते हैं left side directional मेरा left side और अगर आपको इस प्रकार से wide audio को record करना है जैसे कि for example landscape videos आप record कर रहे हैं या फिर काफी जादा crowd है तो उनका जो voice है उसे आपको record करना है सब कुछ record करना है basically तो आप इस प्रका बनाया है short videos जिसमें मैंने इस प्रकार के microphone का उप्योग किया है अब फिलाल जो audio आप सुन रहा है यह मैं मेरा जो professional microphone है उसे use कर रहा हूं लेकिन अब मैं switch करता हूं चुलिए इसकी जो quality है वो check करते है मैंने जो recording है यह शुरू कर दिया है और अब जो भी आवाज आप सुन लिजीए जो camera है वो काफी दूर है यहाँ पर बिया recording कर सकते हैं और camera में भी recording कर सकते हैं और क्यूंकि यह तरह से portable microphone है इसे आप कहीं पर भी ले जा सकते हैं और पाद में आफ्कोस आपको आपको जो camera है उसके साथ में audio को सिंग करना है तो यहाँ पर फिलाल तो recording हो रहा है और यहां पर एक तरह से lock button है, इसे मैं उपर की तरफ push करता हूँ, ताकि यह जो system है यह lock हो जाए, और गल्दी से अगर मैं कोई भी button press करूँ, तो जो recording है वो stop ना हो, तो इसे आप pocket में रख सकते हैं, और यहां पर जो microphone का jack दिया हूँ है, यहां पर आप lavalier microphone को attach कर सकते हैं, और यह जो system है, इसे आप pocket में रख सकते हैं, तो इस परकार से भी आप setup कर सकते हैं, या फिर इसे आप directly जैसे कि मैं आपको बता दिया, जो camera है उसके उपर place कर सकते हैं इस परकार से, तो फिलाले जो wind screen है, इसे मैंने निकाल दिया है, क्यूंकि यहां पर इतना ज़्यादा wind noise नहीं है, और अगर आप यहां पर देखें, तो जो microphone का position है, यह इस परकार से है, तो मैं इसे इस परकार से change करता हूँ, और अभी यह इस परकार का sound करता है, यह जो microphone है, इसे मैंने इस परकार से मेरे पास point किया हुआ है, और अब मैंने microphone को ultra point किया हुआ है, मतलब कि microphone उस तरफ है तो इस प्रकार का sound करता है तो इस प्रकार का यह sound करता है और यह जो direction है इसे मैं इस प्रकार से front में रखा हूँ और इस प्रकार से sound करता है अगर मैं इसे directly मेरे पास point कर रहा हूँ और इस प्रकार से sound करता है अगर मैंने इसे opposite side में point किया हुआ है और अब एक और option है जहांबर मैं जो microphone का position है, उसे wide कर सकता हूँ, यह देखिए, इस प्रकार से, तो अब ये इस प्रकार का sound करता है, इस setting में और अगर मैं opposite side में से point करूँ तो इस प्रकार का sound करता है, तो इससे आपका अच्छा idea मिल गा होगा कि ये जो microphone है, इसकी quality कैसी है, एक और interesting चीज जो क कि आप इस external recorder के साथ में कर सकते हैं, ये रिखे, ये है shotgun microphone, sennheiser का, जो कि अगर मैं चाहूं तो directly ये जो pin है, ये camera का microphone है, उसमें attach कर सकता हूँ, लेकिन ये मैं यहां पर, ये रिखे, जो microphone का option दिया हुआ है, यहां पर connect करता हूँ, और जब कभी मैं इस प्रकार से connect करता तो देख सकते हैं कि ये automatically detect करता है, कि external microphone connect हो चुका है, तो यहां से भी आप setup कर पाएंगे, वैसे ज़्यादा कुछ करने की ज़रूद नहीं है, आपको directly ये जो button है, इसे आपको एक बार प्रेस करना है, और ये रिखे, इसने record करना शुरू कर दिया है, और ये जो button है, ये shotgun microphone आप use करेंगे, उतना बड़िया quality आपको मिलने वाला है, और ये directly ये जो device है, इसमें store हो रहा है, audio, आपको बाद में जाके जो camera है, उसके साथ में sync करना है, इसका advantage ये है कि ये जो shotgun microphone है, इसे आप जो subject है, उसके काफी नजदीक ले जा सकते हैं, और खास करके outdoor shots के लिए जहाँ पर जो subject है, वो काफी दूर चले जाता है, वैसे situation में हम जादा करके, जो lavalier microphones हैं, transmitter वाले, वो यूज़ करते हैं, तो वहाँ पर आप avoid कर सकते हैं, इस प्रकार के device यूज़ कर सकते हैं, अब इसमें जो data है, as well as इसमें जो battery है, उसे charge करने के लिए, आपको सिर्फ इतना करना है कि यहाँ पर, यह देखिए, एक slider option दिया हुआ है, इसे आप slide करेंगे, तो यह देखिए, यह USB connector बहार आ गया है, अब यह अंदर चले गया है, अब यह बहार आ गया है, तो आसानी से आप यह USB connector है, आपका जो desktop है, या फिर जो laptop है, उसका जो USB port है, उसमें बैटरी है, वो चार्ज भी हो जाता है, तो इसी प्रकार से आपको charging भी करना है, काफी compact सा unique device है, और यह मुझे खास करके काफी पसंद आया, quality इसकी काफी अच्छी है, comparatively, in fact, pricing अब काफी हद तक इंक्रेस हो चुका है, almost 5000 extra हो चुका है, लेकिन फिर भी एक काफी बड़ी option है, portability के हिसाब से, प्लस quality के हिसाब से, इसमें 16 GB storage space है, इसकी बैटरी लाइफ है, यह है अब टू 15 आवर्स, लेकिन आपको basically बैटरी चेक करने की जरूत नहीं है, क्योंकि जब कभी आप यह जो system है, इसे आपका जो laptop है या फिर जो desktop है, उसके साथ में connect करते हैं, तो इस इसके जरीए battery charge भी होता है, प्लस आप data को transfer भी कर सकते हैं, और जब तक आप, आपका जो project है, उसमें काम कर रहे हैं, इस device को connected रखिए, ताकि इसमें जो battery है, वो charge होता रहे है, तो मैं हमेशा ऐसे ही करता हूँ, और मुझे चेक करने के जरूत नहीं है, कि इसमें बैटरी क इसके आसपास, लिंक मैंने वीडियो के description में दिया हुआ है, वैसे इस प्रकार के बहुत सरे devices अवलेबल हैं, आप वो भी Amazon पर चेक कर सकते हैं, देखते रहे हैं,